आज बाबा दी साकार्दे मुल्ली 19 अगस्त 2021 की बाबा ने किया मिठे बच्चे तुसी हूं सचे सचे राज रिशी राज योगी तुहानू राजाई वास्ते पवित्तर यरूर बनना हैं परशन है केड़ा अटैंशन राजाई दे लाईक बना दिन्दा है केडा एहोजा अटेंशन है, त्यान हैगा जड़ा किसा नू सातियुग दी राजाई दे लाइक बनादूगा उत्तर है अगर पड़ा ही उतते, पूरा पूरा अटेंशन है अगर सा नू आब दी पड़ा ही अटेंशन है, ता राजाई मिल जाओगी बाप जो सुनांदे ने उनु अच्छी रिती सुन के तारन करना है बाप ने जो सुनाया ते बच्चेया ने सुनिया ता राजाई मिल जाओगे अगर सुन दे समे उबासी दित्ती जज्चुट का खादा बुद्धी पटकी तर राजाई गूम हो जाएगी इसलए पड़ायुते पूरा अटेंशन देना है बाबा केंदे भी अगर सत्युग दी राजाई लेनी है ता पड़ायुते की देना है पूरा पूरा अटेंशन देना है गीत है असी उन्ना राहा उत्ते चलना है गिर गिर के भी संबलना है बाबा केंदे विसा डिया जडिया राहा है गी है ए मुश्किल भी है क्योकि सा डि माया नाल युद्ध है पर बावा कहांदे माया अनेक बार गिरांधी कोशिश करूगी, पर बच्यानुग गिर के भी उठना है, ओम शान्ती रोहानी बाप रोहानी बच्च्यानू समझान दे है आज बच्च्यानू हठ योग ते राज योग उत्ते समझान दे है आज बाबापानू किदे उत्ते समझान दे है वी हठ योग किनू क्या जन्दा है ते राज योग किनू क्या जन्दा है बच्च्यानू मालुम हैं, बच्च्यानू पता है कि ओ जो भी सिखलान देया है, ओ सारा है हाथ योग। बच्च्यानू पता है निर्विर्ती मार्ग वाले, उन्ना दा तरम ही अलग है, तो हाड़ा तरम है देवी देवता तरम, जिन देवी देवतियाने राज योगतों सत युगदा राज्ये पाया सी, हुन तुसी हुन राज रेशी, रेशी कि ननू क्या जन्दा है, जो पवित रेशी कि रज योजन फ्रक वाले, जो पवित रेंदे हैं तुसी हुन पवित्तर रेंदे हुन, अगर पवित्तर नही तां उन्नू राज रेशी नही कैसर देव तुसी राज्याई पान वास्ते पवित्तर बन देहुन, एहे कोई राज्याई पान वास्ते पवित्तर नहीं रहंदे। हुन पुजारी ते पतीत बन गए। पतीत कीमे बने। चुरासी जनमादा हिसाब है न। बाप जो सैज रायोग सानू सिखलांदे है ओही तो हनू चुरासी जनमादा हिसाब भी दस देने। दूसरे तरह वाले ओ एन गलानू की जानन। तुसे जान देओ कि हाठ योग भी अनेक तरह दा हुन्दाने। दौपर दे विच्च पगती मार्ग दे नाल नाल हाठ योग भी शुरू हुन्दा है। तो हाड़ा है राज योग। ओहो हाठ योग ता जनम बाई जनम कर दे आये। राज योग ता तुसी इक जनम ही सिख दे हूँ। ओन्नानू ता जनम बाई जनम पुनर जनम लेना ही पैंदा है। तुसी राज योग सिखन वास्ते पुनर जनम नही लेना पैंदा। ओहो राज योग, एहे राज योग, तुसी सिरफ संगम ते ही सिख दे हूँ राजाई मिल गई, स्वर्ग हो गया, ता फिर और सारे तरम खतम हो जान देने तुसी राज रेशी हूँ रादे क्रेशन भी पवित्तर है ना? क्रेशन नुता महात्मा क्या जन्दा है, क्योकि महात्मा पवित्तर नु क्या जन्दा है हुन तुसी भी महात्मा हूँ, ते राज रेशी हूँ महात्मा अर्थात पवित्तर ते महान आत्मा ए गल्लाता शाष्तरां दे विच्च भी नहीं है शाश्तर अद्धीविता बाद विच बनेने कहानिया बैठ लिख दितियां जो पास्ट विच हो गया ओदा बाद विच बैठके कहानिया लिख दियां पर एहे कोई सच्चिया नहीं है तहुन बाप बच्च्यानू प्रेक्टिकल विच पड़ान आयेने उन्ना दे कोई हिस्ट्री उन्ना दे फिर हिस्ट्री बनाई है कैंदे ने तिन से नावा सी यादव कोरव ते पांडव तप जरूर संगम उत्ते होन गियां संगम युग दी हिस्ट्री बैठ बनाई है वास्त विच जडियां हे कथावाने एकी है इस संगम युग दी कहानियाने तो हार आदी भी सारे ही संगम युग देने राखी बंधन भी पवित्तर तादा है पिच्छे फिरोदा यादगार चलदा है एथे बाप भी सार्यानू पवित्तर बनान दी परतिग्या करांदी है सिख लोग तां कंगन पांदेने एवी पवित्तर तादी नेशानी है हिंदू लोग जे नेव पांदेने एवी पवित्तर तादी नेशानी है पर पवित्तर ताद कोई रहन देने राखी बंधन देने अर्थ थोड़ा ही समझ देने आग्गे ब्रामल लोग राखी बंदे सी बाबा की कहनद है बी अग्गे तां जेड़े ब्रामल लोग सी ओ आके राखी बंदे सी हुन तां पैन पाईनू राखी बंदी है किन्ना खर्चा हुनदा है ए तां हुन फैशन ही बन गया है वास्त विच्चता है पवित्तर तादी गल बाप कहनदेने बच्चे काम महाशत तुरू है ओ एहे ब्रामल लोग एवे कोई समझांदे थोड़ाई है वी ब्रामल लोग है जड़े राखी बंदेने एवी कोई पवित्तर तावास्ते थोड़ाई बंदेने एता बेहद दा बाप कहनदे है कि बच्चे हुन पर्तिग्या करो कि असी पवित्तर राहांगे पतितो को पावन बनान वाले आउ, सत्युग तरेता विचता बुलान दे विनी एहे बाबा केंदे कि ओह है राम राज्य, टे एह है रावन दा राज्य राम राज्ये विच पंज विकार हुंदेनी बाबा केन दे कि यथा राजा रानी तथा प्रजा मना कि सारी उत्थे पुवित्तर हुंदेनी हुन ता जरूर हुन तुसी बच्चे जान देओं कि असी बाबा तो स्वर्ग दी बाश्याई ले रहे हां फिर नरक विच जरूर जाना है बाबा आया है पावन बना के स्वर्ग विच ले जान वास्ते बाब नहीं समझाया है कि पारत जदो पतीत बंदा है रावन दा राज्य हुन दा है ओधो ही तर्ती हिलनी शुरू हुन दी है सोनने दे मैल आदी सारे निच्चे चले जान देने मैला आदी नो कोई लुटिया थोड़ा ही है ओता सिरफ मंदरा नो लुटिया है कुछ जेवर सोनना आदी लै गएने जेवरां दा सब तो जास्ती शोंक तो हनु है माबा केंदे वी सोनने दे जडे जेवर है उन्ना दा सार्या नालो जास्ती शोंक तो हनु है तुसी स्वर्ग विच बोत जेवर पहन दे हूं राज्य कर दे हूं और तरम वाले तां आंदे ही बाद विच है तुसी बेहद दे बापतों स्वर्ग दी बाजशाइदा वर्सा लेंदे हूं एक गल्ला बाप बैठ बच्यानू समझान दे है गीता पढ़के नहीं सुनान दे गीता दे विच तां जो कुछ भी लिखिया है एहे सब मैं किया ही नी पगवान केंदे है विबलकी जो गीता दे अंदर क्या गया है उगल्ला ता सगो में कहीं आई नी एता मनुश्याने मेरे महावाक्यानू बाद विच बैठ होनना दे शाश्तर बनाई नी असी तां जो तो हानू सुनाया ओ तुसी सुनिया ते जाके राजाई कित्ती फिर एह ज्यान ही खतम हो गया एत्थे ता बाप तीचर बन बैठ शिक्षा दिन्दा है बाप ता हिंदी विच ही समझान दे है सब एत्थे सारे हिंदी केंदे रंदे है जो उनना दी पाशा है वास्त विच प्राचिन पाशा हिंदी सी नाकी संस्कृत इस संस्कृत पाशाता शंकराचार्या ने कड़ी है जो आंदे है उपनी पाशा चला दिन्दे ने बाकी एवे ने कि बाबा ने कोई गीता संस्कृत विच सुनाई गुरु नानक ने आवदा गरंथ बनाया उसने फिर सिख तरम दी स्थापना किती ओनु वी अवतार मन्या जन्दा है उस विच राजाएं भी हुंदे है सन्यासियों विच राजाई ने हुंदे अवग अंदे जड़े सन्यासियों कारबार चाड़के चले जन्दे है उन्दा विच कोई राजाई ने चल्दी अच्छा मिठे मिठे सिकी लदे बच्चयां परती मात्पिता बाप दादा याद प्यार ते गुड मोर्नी रोहानी बाप दी रोहानी बच्चयानू नमस्ते रोहानी बच्चेयां दे, रोहानी बाप, दादा जेनू, याद प्यार, गुड मॉनिंग, नमस्ते, शुकरिया बाबा, शुकरिया अग्ये तार नावास्ते है, मुख्या सार, बाबा ने किया पहल्या, कुल कलंकित करन वाला, कोई भी बुरा काम नहीं करने बाबा ने बच्चेया नू सावधानी दित्तिया, कि बच्चे कुल कलंकित करन वाला, कोई भी बुरा काम नहीं करना है पुवित्तर बनन वास्ते, आवदे आपनाल, खुद ही परतिग्या करनी है दूसरा है, आवदा टाइम, मनी, वेस्ट नहीं करना है विहुन तो अड़ा जड़ा टाइम है, ते तो अड़ा जड़ी मनी है, ताने ये बोध कीम्ती है विहुन तुसी आवदा टाइम ते आवदा जड़ा ताने, ओ फाल्तु कम्मा विच्च वेस्ट नहीं करना है फुल्ला दे बगिच्चे विच चलन वास्ते कंडे कड़ देने फिर वर्दान है, पहले आप दे पाठ द्वारा ताजधारी बनन वाले चतुर सुजान भव जिवे बाप दादा, आप दे आपनू ओबिडेंट सर्वेंट केंदे शिप बाबा, आप दे आपनू की केंदेने, कि मैं बच्चेयां दा ओबिडेंट सर्वेंट हाँ ते सर्वेंट कैन नाल ता आजदारी स्वते ही बन जान दे हैं। विजदो कैन दे हैं कि असी सर्वेंट हां ता फिर ताज तारी भी अपनी आपी बन जान दे हां। एहुजे बच्चे स्वयम नमर्चित बन दुज्यानू स्रेष्ट सीट दे दिन दे। उन्नानू सीट ते बिठान गे ता ओहो उत्तर के तोहानू खुद ही बिठा देंगे। जेड़े बच्चे खुद नमर्चित बन देने ते दुज्यानू अग्ये कारके उन्नू सीट उत्ते बठान देने ता ओहो खुद उत्तर के तोहानू पहला सीट उत्ते बिठान गे। अगर तुसी खुद सीट उत्ते बैठन दी कोशिश करोंगे ता ओहो बैठनी नी देनगे। ऐसले दुज्यानू पहले बिठाना मना आवदे आपनू बिठाना। तब पहले आपदा पाठ पक्का करो। तब फिर संसकार भी जड़े है उस्याज इक दुज्ये नाल मिल जानगे। ताज तारी बन जावांगे। एही चतर सुजान बनन दा तरीका है। इस विच मेहनत भी नहीं ते प्राप्ती भी जड़ा है। स्लोगन है अंतर मुखी एक कांत वासी बनन वाली स्रेष्ट आतमा ही अव्यक्त स्थिती दा अनुभव कर दी है। अंतर मुखी एकांत वासी बनन वाली स्रेष्ट आतमा ही अव्यक्त स्थिती दा अनुभव कर दी है। ओं शांती झाल कि झाल